ऑर्गेनिक कैसे हो सारे के सारे। आज की इस वीडियो में हम भारत की Top 10 नंबर 1 फेयरनेस क्रीम की बात करने जा रहे हैं, जिन्हें लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं और सबसे ज़्यादा यूज़ भी करते हैं। हम नंबर 10 से शुरू करके बढ़ते बढ़ते नंबर 1 पर जाएंगे। कई लोग इन्हें बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा गोरा होने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। बाकी दोस्तों चेहरे से जुड़ी अगर कोई भी समस्या है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इंस्टाग्राम का लिंक दिया है, आप मुझे फ्री में वहां पर आकर कॉल कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है, आप आपके स्किन से रिलेटेड हर समस्या पूछ सकते हैं, आपसे कोई भी पैसे नहीं लिए जाएंगे। एक डॉक्टर होने के नाते ये मैं समाज के प्रति अपनी एक छोटी सी जिम्मेदारी निभाने का काम कर रहा हूँ। इन 10 में से कुछ क्रीमें ऐसी भी है जिनकी कंपनियों ने मुझे पैसे ऑफर करके आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए कहा कि आप अपने वीडियो में कह दीजिए कि ये क्रीम बहुत अच्छी है, लेकिन मैं वही कहूँगा जो सच है। मैं आज आपको वही बताऊँगा जो सच है। बाकी यार दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, पर वीडियो देखना एंड तक, क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं नंबर 10 की क्रीम से। नंबर 10 पर है पेंड्रम प्लस क्रीम। दोस्तों एक समय ऐसा भी आया था जब भारत में इस क्रीम को बैन कर दिया गया था। कई लोग इसे अपने चेहरे पर लगाते थे लेकिन उनका चेहरा बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता था। पेंड्रम प्लस क्रीम की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर ऑफिफ्लैक्सिन और ओरिनाडाजोल इस्तेमाल में लिया गया है, जो कि हाइड्रोक्लोराइड फॉर्म में होता है। वो हमारे चेहरे पर लगाने के बाद में हमारा चेहरा जल सा जाता है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि हमारी स्किन गोरी हो रही है, लेकिन उनकी स्किन लाल होना शुरू होती है। और कई लोग ये भी समझ बैठते कि मेरी स्किन तो लाल हो रही है, लेकिन असल में वो डैमेज होते रहती है। इसका एक नया वेरिएंट भी मार्केट में आया है जिसका नाम है पेंड्रम प्लस प्लस। अगर आप फंगल इन्फेक्शन के लिए इसका इस्तेमाल करते हो तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर चेहरे पर इस्तेमाल करोगे तो आपका चेहरा बर्बाद हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो कृपा करके इसका इस्तेमाल ना करें और इसीलिए इसको मैं इस रेस से बाहर कर रहा हूँ। अब बात करते हैं दोस्तों बेटनोवेट GM cream की, जो कि है नंबर 9 पे। कई लोग इसका इस्तेमाल अपने चेहरे से एक्ने और पिंपल्स को मिटाने के लिए करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है इसके अंदर बेटामेथासोन वल्नरेट और जेटामाइसिन इस्तेमाल में लिया गया है, जो कि हमारे स्किन के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होता। अगर आप इसका लंबे समय तक इस्तेमाल करते हो तो आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है। कई लोग यूट्यूब पर वीडियोज़ बनाकर भी इस क्रीम को अपने चेहरे पर कैसे लगाए ऐसे बताने का दावा करते हैं, लेकिन जब आपका चेहरा ख़राब हो जाता है तब आपको साइड इफ़ेक्ट्स भोगने पड़ते हैं, चेहरा आपका ख़राब होता है। आज की इस वीडियो को आप एंड तक प्लीज़ देखिए, मैं आपको सुरक्षित क्रीमें बताऊंगा, भारत की नहीं दुनिया की, जो आपके चेहरे को ठीक करके आपको गोरा करने की क्षमता रखती है। लेकिन बेटनोवेट GM जैसे क्रीम से आप भी दूर रहिए और अपने चेहरे को तो कोसों दूर रखिए, क्योंकि हमारा जो चेहरा होता है वो हमें एक ही बार मिलता है और ये बेटनोवेट GM cream सही नहीं है।
अब बात करते हैं नंबर 8 के क्रीम की, तो वो है क्लॉब जी क्रीम। इसके अंदर क्लोबेटासोल प्रोपायोनेट और जेनेटामाइसिन सल्फेट इस्तेमाल में लिया गया है। सल्फेट हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। कई लोग इस क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे पर झाइयाँ मिटाने के लिए करते हैं। जब वो शुरुआत शुरुआत में इसका इस्तेमाल करते हैं तब तो झाइयाँ मिट जाती है, लेकिन कुछ समय बाद प्रॉब्लम इतनी बढ़ जाती है कि 36 रुपये की ये क्रीम उनके चेहरे के 36 बजा देती है और फिर कब उन्हें 3600 रुपये की ज़रूरत पड़ जाती है डॉक्टर को देने के लिए, ये उन्हें नहीं पता चलता और समय इतना तेज़ी से निकलता है कि फिर 36,000 भी कम लगने लगते हैं, लेकिन चेहरा ठीक होने का नाम नहीं लेता। इसलिए मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि किसी और के कहने पर, किसी वीडियो को देखने पर अगर आप ऐसे क्रीमों का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करोगे तो आपका चेहरा बर्बाद हो जाएगा, आबाद नहीं। फिर भी आप सोच कर देखिए कि ये जो क्रीमें हैं, लोग इसके बारे में कमेंट करते हैं, गोरा होने के लिए इन क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, तो आप इस पर से सोचिए कि हम कितने अज्ञानी हैं। बात करते हैं नंबर 6 के क्रीम की, सॉरी नंबर 7 के क्रीम की, तो वो है दोस्तों मेला केयर क्रीम। मेला केयर क्रीम के अंदर हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनॉन और मोमोटासोन फ्रुक्टेट इस्तेमाल में लिया जाता है। ये जो क्रीम है इसको इस्तेमाल करने का अपना एक तरीका होता है, लेकिन लोग इसे एज अ फेयरनेस क्रीम इस्तेमाल करना स्टार्ट करते हैं। ये डॉक्टर मेडिकेटेड क्रीम है जो कि डॉक्टर के कहने पर आपको इस्तेमाल करना चाहिए और इसको लगाने का एक सही तरीका होता है, लेकिन लोगों में प्रॉपर नॉलेज ना होने की वजह से वो इस क्रीम को कैसे भी इस्तेमाल करते हैं और अपने चेहरे को बुरी तरीके से ख़राब कर लेते हैं, डैमेज कर लेते हैं। तो मैं आप सभी लोगों को यही सुझाव दूंगा कि अगर आप मेला केयर जैसी क्रीम भी इस्तेमाल में लेते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा गलत क्रीम है, सही क्रीम नहीं है। अगर आप इसका इस्तेमाल भी करते हो तो तरीके से इस्तेमाल करो, लेकिन ऐसे कई लोग होते हैं जो इस्तेमाल तो करते हैं लेकिन तरीके उनसे फॉलो नहीं किए जाते हैं, इसलिए उनका चेहरा बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। बात करते हैं क्लोबेटामिल जी क्रीम की। क्लोबेटामिल जी क्रीम एक ऐसी क्रीम है जिसके बारे में आपको यूट्यूब पर सैकड़ों वीडियोस मिल जाएंगी, जहां लोग ये बता रहे हैं कि कैसे क्लोबेटामिल जी क्रीम आपके चेहरे को गोरा करके आपके चेहरे की सारी समस्या को ख़त्म कर सकती है। लेकिन दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि इसके अंदर क्लोबेटासोल प्रोपायोनेट इस्तेमाल में लिया गया है और ये एक जेनेटामाइसिन स्किन क्रीम है। इसी के ऊपर लिखा गया है कि ये एक स्किन क्रीम है। स्किन का मतलब ये होता है कि हमारे बॉडी की स्किन, और जो क्रीम फेस क्रीम होती है उसके ऊपर आपको लिखा मिल जाएगा कि वो एक फेस क्रीम है। क्लोबेटासोल GM cream हमारे चेहरे के लिए बहुत घातक साबित हो सकती है। इसका और एक वेरिएंट आता है जो कि मेरे फ़िलहाल हाथ में है, वो है क्लोबेटामिल जी। ये दोनों भी क्रीमें हमारे चेहरे के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होती है। इसे डिज़ाइन किया था फंगल इन्फेक्शन हटाने के लिए, लेकिन कई लोग पिंपल्स पर इसका इस्तेमाल करते हैं। शुरुआत में इसको इस्तेमाल करते हुए मज़ा आता है, लेकिन बाद में सारा मज़ा ख़राब हो जाता है।
उसके बाद में बात करते हैं नंबर 5 की क्रीम बेटनोवेट सी क्रीम, जो कि भारत की one of the most famous cream है। सबसे ज़्यादा लोग इसे परचेस करना पसंद करते हैं। अगर आपको फंगल इन्फेक्शन हो जाता है बॉडी पर कहीं पे भी तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरी इस बात का हमेशा याद रखना कि किसी के भी कहने पर इसे अपने चेहरे पर एक्ने के लिए, एक्ने स्कार्स के लिए कभी भी मत लगाना। ऐसी क्रीमें लगाने से आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। कई टीनेजर्स ऐसे होते हैं, बच्चे ऐसे होते हैं जो यूट्यूब पर वीडियोस देखकर इन क्रीमों को अपने चेहरे पर आजमाते हैं, लगाते हैं, लेकिन उनका चेहरा समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। आप सभी लोगों से भी मेरी यही विनती है कि आप अन्य लोगों के साथ में भी इन वीडियो को शेयर कीजिए जिनके पास में आपने ऐसे क्रीमें देखी है। ये क्रीमें बिल्कुल भी सही नहीं होती है और चेहरे को लॉन्ग रन में डैमेज करती है। आप में से कई लोग सोचेंगे कि सारी क्रीमें बुरी है तो अच्छी कौन सी है, चिंता मत कीजिए, एंड में मैं आपको वो भी बताऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों नंबर 4 के क्रीम की, तो बहुत ही फेमस क्रीम है स्किन लाइट क्रीम। अब दोस्तों स्किन लाइट क्रीम की मैं आपको बात बताऊं तो इसके अंदर हाइड्रोक्विनोन, टेट्रोक्विनोन और मोमेटासोन फ्रुक्टोज क्रीम इसे कहा जाता है। अब आपको कुछ याद आया होगा, इसके अंदर सेम ही इंग्रेडिएंट इस्तेमाल में लिए जाते हैं जो कि मेलाकेयर क्रीम के अंदर लिए जाते हैं। जब कोई क्रीम बहुत ज़्यादा बदनाम होती है तो लोग दूसरे क्रीमें लेकर आते हैं, लेकिन फिर उसे उसी इंग्रेडिएंट के हिसाब से बनाते हैं ताकि दूसरे लोग खरीदे। इसके अंदर और एक क्रीम आती है जो कि है स्किन शाइन क्रीम, इसी के जैसी और एक क्रीम होती है इलोसॉन ST cream, इसी के जैसी और एक क्रीम है जो कि है मेडिसली क्रीम। अगर आपके घर में इनमें से कोई भी क्रीम है तो उनके ऊपर आपको ये सारी चीज़ें सेम मात्रा में देखने के लिए मिल जाएगी और ये हमारे चेहरे के लिए घातक है। हाइड्रोक्विनोन एक स्टेरॉइड्स है जो कि धीरे धीरे हमारे चेहरे के सेल को डैमेज करके हमारे चेहरे को ख़राब कर देता है। इसलिए मैं आप सभी लोगों को यही सुझाव दूंगा कि सेफ क्रीम का इस्तेमाल करें, जल्दी के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि जल्दी के चक्कर में आपका चेहरा लंबे समय तक ख़राब भी हो सकता है। बात करते हैं नंबर 3 के क्रीम की, तो है ये है विको टर्मरिक क्रीम। विको टर्मरिक की अगर मैं बात करूँ तो इसका मेन इंग्रेडिएंट है हल्दी, और आप इसका इस्तेमाल इसे ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि हल्दी जो है ये एक हीलिंग इंग्रेडिएंट होता है और इतने खतरनाक स्टेरॉइड्स लगाने से अच्छा है कि आप विको टर्मरिक जैसे क्रीम का इस्तेमाल कीजिए जो कि आपको आसपास के मार्केट में कहीं पर भी मिल जाएगी। लेकिन विको टर्मरिक क्रीम को आप धूप में लगाकर नहीं जा सकते क्योंकि इसके अंदर सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए गए हैं, तो ये इसका बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। अगर आप एक महिला है, घर पर रहते हैं लंबे समय के लिए, तो ऐसे में आप विको टर्मरिक क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे के ऊपर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको धूप में जाने का काम पड़ता है, आपका काम बाहर होता है, धूल मिट्टी में आपका काम होता है, तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल नहीं कर सकते गोरा होने के लिए। कई लोग करते तो है लेकिन एज एक्सपेक्टेड रिजल्ट उनके चेहरे पर उनको देखने के लिए नहीं मिलते हैं। तो ऐसे में कौन से क्रीम का इस्तेमाल करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद में आती है दोस्तों वाइट टोन क्रीम। सच बात बताऊँ तो इसके नाम में वाइट टोन है, लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल लंबे समय तक अपने चेहरे पर करते हैं तो आपके चेहरे का नाम हो जाएगा ब्लैक टोन, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट इस्तेमाल में लिए गए हैं वो हमारे चेहरे के लिए सेफ नहीं होते हैं। वाइट टोन क्रीम को बस उसी टाइम पर लगाना चाहिए जब आप किसी शादी पार्टी या फंक्शन में जाने वाले रहते हैं और मेकअप के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन आपके पास में नहीं बचता है। आप में से कई लोग ये भी जानते होंगे कि अगर आप रेगुलरली अपने चेहरे पर मेकअप करोगे तो आपका भी चेहरा खराब हो सकता है। उसी प्रकार से ये एक मेकअप क्रीम है जिसका इस्तेमाल सिर्फ शादी पार्टी में जाने से पहले ही करना चाहिए। कई लोग गोरा होने के लिए इस क्रीम का भी इस्तेमाल करने के लिए कहते हैं, जो कि सरासर गलत है। आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन ये नंबर 2 पर इसलिए आती है क्योंकि कई लोग इसे पसंद करते हैं, प्रॉपर नॉलेज ना होने की वजह से कई लोग इसे खरीदते हैं और एज अ रेगुलर क्रीम इस्तेमाल में लेते हैं, लेकिन इसके अंदर भी कोई भी सन सेफ्टी मेजर नहीं है। उसके बाद में हम बात करते हैं नंबर 1 की क्रीम की, जो कि है फेयर एंड लवली क्रीम। बात करें इस क्रीम के नाम की तो अगर आप इसका लंबे समय तक इस्तेमाल करते हैं तो आपका चेहरा हो जाएगा डल एंड बबली चेहरा। यानी कि दोस्तों लंबे समय तक इसका इस्तेमाल करने की वजह से कई ऐसी महिलाएं होती है जिनके चेहरे पर झाइयाँ की समस्या होती है, वो कई time fair and lovely cream का इस्तेमाल करती है और इसके जो इंग्रेडिएंट्स है ये शुरू शुरू में तो बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ समय बाद हमारे चेहरे को अंदर से डैमेज कर देते हैं। इसके अंदर कोई भी नेचुरल इंग्रेडिएंट इस्तेमाल में नहीं लिया गया है और कई लोग इसके पॉजिटिव रिव्यूज़ भी यूट्यूब पर शेयर करते हैं। मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि लोग हम पर भरोसा करते हैं। आज अगर मैं कोई सच बात भी बताऊंगा तो लोगों को वो बात झूठ लगने लगती है, क्योंकि आज लोग इतना ज़्यादा झूठ बोलने लग गए हैं बस चंद पैसों के लिए। तो मैं आप सभी लोगों से यही सुझाव देना चाहता हूँ, अगर आपकी माँ, बहन, भाई कोई भी फेयर एंड लवली या फिर ऐसे क्रीमों का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करता है तो उन्हें जागरूक कीजिए, उन्हें सतर्क कीजिए। अब सवाल ये उठता है कि क्या कोई अच्छी फेयरनेस क्रीम मार्केट में नहीं है? तो यार जवाब ये है कि मार्केट में बहुत सारे अच्छे फेयरनेस क्रीम हैं जिन्हें आपके रिकग्निशन की और आपको परचेस करने की ज़रूरत है। तो ये क्रीमों का लिंक, इस वीडियो का जो लिंक है, जो अच्छे क्रीमों का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप में से कई लोग सोचेंगे कि अच्छा वो आपकी पर्सनल क्रीमें होंगी। नहीं दोस्तों, वो ब्रांड की क्रीमें हैं जिनसे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। आपका मन हो तो आप उसे देख सकते हो। बाकी आज के लिए इतना ही। उम्मीद है छोटा सा।